मुझसे कई लोग पूछते हैं कि भाई क्या what motivated you to get out of your house, सत्रह रुपये लेके तुम निकले और आगे क्या आपके मन में आया और क्या था उस समय। तो मैं बार बार एक ही बात कहता हूँ, उस समय मेरा गोल जो मन में रखा था बड़ा छोटा सा गोल रखा था, और वो ये था कि मुझे अपने फैमिली का, इकहत्तर की बात कर रहा हूँ जब मैं निकला वहाँ से, तो कि मुझे अपना परिवार का चार लाख रुपए का कर्जा है उनके ऊपर, वो उतारना है बस। इससे आगे कोई मेरी ज़िंदगी में गोल नहीं था, कोई कुछ ध्यान में नहीं, वो एक गोल था। वो जब गोल पूरा हो गया तो then we I set another goal for myself. जब वो पूरा हो गया तो अनदर गोल। सो ये इसलिए मैं ज़िंदगी में बार बार कहता हूँ, यूथ को खासकर कहता हूँ कि one at a time. And फिर बात आखिर में वहीं फिर आ जाती है जो मैंने पिछले हफ्ते भी कहा कि try to live in the present. Present में रहेंगे तो कहीं तकलीफ़ किसी प्रकार की नहीं आएगी। और जब तक पहला गोल पूरा नहीं कर लें दूसरा मत करिए, तय ही नहीं करिए। दूसरा नहीं पूरा कर लें तब तक तीसरा मत करिए। तो वन एट ए टाइम रखेंगे, फोकस रहेंगे, कोई चीज़ सताएगी नहीं, फेलियर का दर्द नहीं सताएगा, डर नहीं सताएगा, कुछ नहीं सताएगा। और साथ में एक चीज़ और ज़िंदगी में याद रखें, जब हम कोई भी काम सामाजिक नियमों के विपरीत, विरोध में या अपने खुद के विश्वास के विरोध में करते हों, मेरी एक अपनी वैल्यू सिस्टम है, हर व्यक्ति का, हर परिवार का, हर समाज का एक अपना अपना वैल्यू सिस्टम रहता है। जब आप उसकी सीमा को लांघते हैं, उसको तोड़ते हैं, तो आपको खुद को पता लगता है कि मैं गलत रास्ते पे जा रहा हूँ या जा रही हूँ। और अगर जब आप उस सीमा को लांघ के गलत रास्ते पे चलते हैं, तब that not only makes you weak physically, but it makes you weak mentally, spiritually, in every which manner. और जहाँ वीकनेस हुई तब क्या कहेंगे, वी कमज़ोर आदमी कभी कुछ नहीं कर सकता, ना खुद का भला कर सकता है ना किसी और का भला कर सकता है। तो अपने आप को कमज़ोर नहीं करना, तो उसके लिए ये कहा कि भाई जो आपके अपने वैल्यू सिस्टम्स हैं उन पे चलिए, उनका उल्लंघन मत करिए, तो फिर भी Motivation की आवश्यकता आपको शायद नहीं पड़ेगी।